तो हेलो लो गाईज मेरा नाम है अर्ष आप लोग देखें रहे सिफ यूटूब चैनल तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे PC सेटप को रन कराने के लिए प्लेटफॉर्म के बारे में सो गाईज अगर आपने अभी तक पार्ट वन नहीं देखा है जिसमें मैंने पूरे कनेक्शन के बार में बताया है तो आपको पार्ट टू यानि ये वीडियो उतना समझ में नहीं आएगा तो जाके पहले पार्ट वन देखो जो की मेरे चैनल में मिलेगा गाईज आपको आज के वीडियो में बेसिकली हम बात करने वाले हैं कि हम अपने गेम पले को फोन से कनेक्ट करके कीबोर्ड और माउस के थुरू कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए आपको एक प्लेटफॉर्म की जुरूत पड़ेगी जिसमें हम अपने फ्रीफायर को एड़ करके चलाते हैं और बिना उस प्लेटफॉर्म के अगर हम डारेकली गेम खेलना चाहें तो ऐसा पॉसिबल नहीं ह है तो चलिए आपको दिखाते हैं कि वह प्लेटफॉर्म कौन सा है उसको एक्टिवेट कैसे गरते हैं वगयरा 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 तो रन करने के लिए आपको जिस प्लेटफॉर्म की जुरूत पड़ेगी उसका नाम है पैंडा माउस प्रो जो कि आप मेरे स्क्रीन पर अटरफेस दिखेगा जिसमें दो ऑप्शन है गाईस जिस पर भी रेड मार्क है एक है नो डिवाइस कनेक्टेड और गाईस दूसरा ऑप्शन है अपना नीड एक्टिवेशन गाईस इस आपको चलाने के लिए हमको एक्टिवेशन बांगाईगा गाईस जिसको हम पीसी औ मैकबुक के सिरू अग्टिवेट कर सकते हैं और दोसरा ओप्न है गाईस इसको अटिवेट करने का पैंडा माउस प्रो का एक टणराइप जिसको कनेक्ट करना पड़ेगा गाईस आपको बट गाईस यहां पर आप इसको फ्री में कैसे कर सकते हो गाईस वो मैं आपको बताऊंगा बिना किसी MacBook, बिना किसी pen drive के और हाँ, अगर आप सोचो बिना activate की हम इसको free fire on कर लें तो ऐसा possible नहीं है जिसा आप देखी सकते हो यहाँ पर बता रहा है activate करने के लिए जब तक वहाँ पे take mark नहीं आएगा तब तक आपका game on नहीं होगा और जब तक आप इसको activate नहीं करोगे guys तब तक आप keyboard और mouse के through gameplay नहीं कर सकते हो तो आपको इसको कैज़े single phone से करना हो मैं बताऊंगा उसके लिए आपको एक app को यह प्लेगी guys LADP जिसका link मैं description में दे दूँगा इसको on करने के बाद यहाँ पर दो option मिलेगा guys आपको एक है port number जो कि आपका पांच से word का होता है और एक है आपका pairing code guys यह port number और यह pairing code guys आपको आपके phone में ही मिलेगा कहीं अलग से नहीं खोजना पड़ेगा guys यह आपके phone में मिल जाएगा guys easily उसके लिए क्या करना है guys आपके अपने phone की setting को करना है on search bar में जाके type करना है developer option guys यह developer option on करने के बाद आपको नीचे scroll down करना है guys और scroll down करते हुए guys आपको मिलेगा wireless debugging इसको on करना है guys यह wireless debugging आप खोज लिए आप इसको on कीजिए but बिना wifi connection के wireless debugging नहीं होनोंगा इसके लिए आपको किसी ना किसी एक का wifi connection लेना पड़ेगा किसी के भी घर में किसी के भी hotspots थे आप wifi connection लीजिए और wifi connection लेते ही guys यह आपको दिखेगा guys यहाँ पे पियर डिवाइस बित पेरिंग कोड इस पर आपको क्लिक कर देना है guys यहाँ पर आपको दिखेगा पेर डिवाइस बित पेरिंग कोड इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है wifi पेरिंग कोड और दूसरा है IP address and port आपको क्या करना है अपने LADP एप को floating window में आउन करना है ऐसे guys और चले जाना है guys आपके setting में और फिर से आपको on करना है guys अपना pairing code यानि pair device with pairing code यहाँ पर आप देख सकते हो last में जो 5 words का लिखा है 44309 यह किसी भी हर mobile का change होते रहता है guys इसको आपको type करना है guys यह है आपका port number 44309 जो last में 5 है आपका port number है और जो लिखा है wifi pairing code 326 words का है guys यह है आपका wifi pairing code guys इन दोनों को type करने के बाद आपको simply ok कर देना है और कुछ ऐसा interface on होगा guys LADP में इसमें आपको क्या करना है guys एक code है guys एक code है जिसको आपको paste करना है वो भी description में दे दूँगा इसको post paste करने के बाद guys यहाँ पर run button पर click कर देना guys नीचे side में run button है आपके keyboard में उसके बाद guys यह आपका कुछ ऐसा coding हो जाएगी और जब अपना panda mouse pro on करेंगे guys तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हो चुका activated और हाँ guys जो उपर वाला no device connected है guys जो मैंने पिछले वीडियो में आपको connection का setup दिया था guys उसमें अगर आप जैसे ही अपना otg connector अपने phone से connect कर देंगे guys तुरंत के तुरंत guys आपका phone connect हो जाएगा और यहाँ पर भी blue tick आ जाएगी और guys आप देख सकते हो यहाँ पर keyboard के signs आ रहें guys और अगर आप normal free fire on करोगे तो keyboard के signs नहीं आएंगे और इसमें आप इसको customize भी कर सकते होगी कौन से जगां पर कौन सा key रखना है कितने keys रखने वगएरा वगएरा guys यह आप सिर्फ जब panda mouse pro app से करोगे तभी मिलेगा guys अगर आप direct free fire on करके करोगे तो ऐसा